हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं लक्ष्मी, मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं जो रेसिपी लेकर के आई हूँ वो बहुत ही आसान और बहुत ही सिंपल है, तो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर करें इसे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं peanut butter, जिसे घर पे बनाना बहुत ही आसान है और sugarfree तरीके से हम बनाएंगे तो ये बहुत ही healthy वाली रेसिपी है। अगर आप स्मूदी या पराठे या ब्रेड वगैरह पे लगा करके peanut butter को यूज़ करते हैं तो ये वाली रेसिपी आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। इसे बनाने के लिए हमने एक कप ली है रोस्ट की हुई भुनी हुई मूंगफली, इसके छिलके उतार लेने हैं। दो चम्मच हमने शहद लिया है और एक चम्मच रिफाइंड ऑयल ले लिया है। अब इन तीनों चीज़ों को हम मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसका फाइन पेस्ट हम तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये सबसे आसान वाली रेसिपी है। इस तरीके से अगर आप peanut butter घर पे बनाते हैं तो यकीन मानिए ये बहुत ही ज़बरदस्त बनता है और बहुत ही tasty लगता है। इसमें मैंने डाल दिया है रिफाइंड ऑयल। रिफाइंड ऑयल इसलिए हमें डालना है, वैसे तो मूंगफली अपना ऑयल सेपरेट कर देती है, लेकिन रिफाइंड ऑयल डालने से ये थोड़ा सा पतला हो जाता है, कंसिस्टेंसी इसकी थोड़ी सी पतली हो जाती है। तो इसके लिए मैंने रिफाइंड ऑयल डाला है। आप चाहें तो डालें, अदरवाइज़ आप स्किप भी कर सकते हैं। और कुछ सेकंड हम चला लेंगे तो लगभग 10-15 सेकंड के बाद में मैं मिक्सी को स्टॉप करके अभी आपको दिखा रही हूँ। तो साइड में एक बारी चम्मच घुमा लें ताकि कोई भी अगर मूंगफली के दाने साइड्स में चिपक के रहते हों तो वो सारे अच्छे से पिस जाएं। तो ये वापस से मैं अभी 10 सेकंड बाद का आपको अभी वीडियो दिखा रही हूँ। और इसमें हम डाल देंगे नमक। तो एक चौथाई छोटी चम्मच नमक मैंने इसमें डाल दिया है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और ये देखिए, तो अगर आपको इस तरीके का peanut butter चाहिए थोड़ा सा क्रंची वाला, तो आप और मिक्सी को ना चलाएं। और ये देखिए, कुछ सेकंड और चलाने के बाद में ये अच्छा पतला हो चुका है। तो फ्रेंड्स, टोटल एक मिनट लगते हैं इस रेसिपी को बनने में, कोई बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। बहुत ही healthy रेसिपी है। मूंगफली वैसे भी हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो आप देख सकते हैं इसमें हमने ऑयल डाला था तो इसकी कंसिस्टेंसी अच्छी पतली आई है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर करें इसे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, ताकि वो भी इस आसान और healthy वाली रेसिपी को घर पे बहुत ही आसानी से ट्राई कर सकें। तो अब peanut butter बाज़ार से लाने की बजाय आप बहुत ही आसानी से घर पे बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, शेयर करें इस वीडियो को और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज की वीडियो आपको कैसी लगी, और थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी तो लाइक किए बगैर बिल्कुल भी ना जाएं। Thank you for watching, stay connected.